दोस्तो केके इंटेरियर के एक नई वीडियो में आपका स्वागता आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं एक 10 फुट बाई 10 फुट के रूम में जो हमने सेलिंग डिजाइन बनाया है इसके बारे में तो दोस्तो अगर आप चैनल पे नई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बैल आइकन दबा लेना ताकि आने वाले वीडियो के नोटिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रही दोस्तों सबसे पहले आपको दिखा पा रहा हूँ पूरा का पूरा जो सीलिंग का डिजाइन है वो मैं आपको दिखा देता हूँ तो डिब्बे कैसे बनाए जाते हैं इसकी भी आप वीडियो देख सकते हो और डिब्बो के बीच में हमने एक एक ब्लू कलर की स्टिप लाइट लगाई है और इस परकार से जो पूरी की पूरी सीलिंग डिजाइन है वो बहुत ही बढ़िया और लेटर लगता है तो इसके बाद आपको मैं बता देता हूँ जो हमने ब्लू कलर लगाई है वो वाइट कलर की स्टिप लाइट लगाई है और जो पैनल लाइट लगाई है और स्केर 15 वोट में पैनल लाइट हमने यहाँ पर लगाई है इसके बाद जो border है वो dark color और बीच में light color और बीच में से भी इसको हमने dark color से down किया तो इस प्रकार से इस पूरी ceiling को हमने बनाया है अगर बात करें पूरी ceiling का जो बनाने का process वो कैसा होता है किस प्रकार होता है तो हमारी बहुत सारी video uploaded है channel पर installation को लेके किस प्रकार से PVC ceiling की installation होती है और दिवार पर कैसे लगता है और पूरा का पूरा डिबबे जैसे आपको देख पारे हैं फिलाल जी जैसे डिबबे दिखा पार हूँ आपको तो डिबबे कैसे बनाई जाते हैं इसकी भी एक video upload की हमने बहुत सारी कर रखी है वैसे इससे पहले भी हमने एक video upload की है तो वहाँ से जाकर आप डिबबे बनाने वाली process भी देख सकते हो तो दोस्तो ये कुछ ceiling का design था 10 by 10 के हमने area में बना है अगर बात करें थोड़ी सी cost की तो जो PVC ceiling की cost है वो 100 रुपे पर square foot के इसाब से आजाती है जिसमें labor material transport सारा कुछ include रहता है दोस्तो अगर आप भी करवाना चाते हो PVC का वरक तो करवा सकते हो 100 रुपे square foot में आपको ये PVC का वरक मिल जाता है जिसमें labor material transport सारा कुछ include रहेगा इस relative को जानकारी लेने के लिए आप हमें call कर सकते हो स्क्रीन में और डिस्पले पे आपको number मिल जाएगा